इन पांच लोगों के बारे में अपनी औलाद को जरूर बताएं, कभी ठगी का शिकार नहीं होंगे। प्रिय बंधु, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही Gyanvardhk kahani लेकर आया हूं। आपसे निवेदन है कि इस कहानी को पूरा जरूर सुनें। एक समय की बात है, एक बगीचे में एक आम का पेड़ खड़ा था। आम के उस पेड़ पर एक कोयल का घोंसला था जो अपने बच्चों के साथ बड़े सुखपूर्वक वहां रहती थी। उसके जीवन में बड़ी ही सुख शांति थी। वो अपने बच्चों के साथ खेलती थी, बच्चों को लाकर रोजाना चुंगा दिया करती थी। इस प्रकार कोयल अपने आप को बहुत सुखी महसूस कर रही थी। एक दिन एक काला सर्प कहीं से आकर उस आम की जड़ में रहने लगा। सर्प को देखकर पहले तो कोयल को चिंता हुई कि आज एक दुष्ट सर्प हमारा पड़ोसी बन गया है। कहते हैं जिसके पड़ोसी दुष्ट हों, जिसका घर नदी के किनारे बना हो, उसे हर क्षण सावधान रहना चाहिए, पता नहीं कब आफत टूट पड़े। प्रिय बंधुओं, इधर कोयल भी सर्प से भयभीत रहती थी, लेकिन धीरे धीरे कोयल और सर्प में मित्रता होती चली गई। वे एक दूसरे के साथ मित्रवत व्यवहार करने लगे। सर्प ने कभी कोयल को हानि पहुंचाने का प्रयास नहीं किया। और कहते भी हैं, पड़ोसी चाहे कैसा भी हो, उससे हमेशा बनाकर ही रखनी चाहिए। मुश्किल वक्त में पड़ोसी ही आपके काम आता है। इसलिए राजा, स्त्रियां और लताएं हमेशा अपने पास रहने वाले का ही आश्रय लेते हैं, क्योंकि वो जब चाहें तब काम में आ सकते हैं। कोयल और सर्प की दोस्ती दिन पर दिन गहरी होती चली गई। मित्रों, कोयल जब भी अपने बच्चों को चुंगा लेने के लिए चली जाती थी तो उसके बच्चों की सुरक्षा वो सर्प करता रहता था। कोयल जब शाम को लौटकर आती थी तो उसे उसके घोंसले में उसके बच्चे सुरक्षित मिलते थे। यह देखकर कोयल का विश्वास सर्प के प्रति और भी बढ़ता चला गया। उनकी मित्रता गहरी होती चली गई। पर कहते हैं, दुनिया में ऐसे लोगों की भी कमी नहीं होती जो दूसरों की खुशियां नहीं देख सकते, किसी को अच्छा खाता नहीं देख सकते, किसी को हंसता हुआ देखकर उनको रोना आ जाता है, किसी को अधिक कमाता नहीं देख सकते, किसी को अधिक कमाता देखकर जलने वाला स्वयं कमाना भूल जाता है और वो इस कोशिश में लग जाता है कि किसी भी तरह इसकी खुशियों को मिटाया जाए, इनकी एकता को भंग किया जाए, चाहे इसके साथ उसका भी कितना ही बड़ा नुकसान हो जाए।
वे दिन रात इसी में लगे रहते हैं। मित्रों, एक दिन की बात, कोयल डाल पर बैठी थी, बड़े आनंद के साथ अपनी मधुर आवाज में गुनगुना रही थी। उसी क्षण एक सियार कहीं से घूमता हुआ आता है और पेड़ पर बैठी कोयल की मीठी आवाज सुनकर वहीं रुक जाता है। सोचने लगता है कि इस कोयल की आवाज इतनी मीठी है तो इसका मांस कितना मीठा होगा, कितना स्वादिष्ट होगा। यदि इसका मांस मुझे खाने को मिल जाए तो मैं अपने आप को धन्य समझूंगा। मित्रों, अब कोयल का मांस कैसे खाने को मिले, यही बात वो सियार पेड़ के नीचे खड़ा खड़ा सोच रहा था। वो धूर्त सियार ये जानता था कि इस कोयल का मांस खाना इतना आसान नहीं है। इसकी मित्रता एक बड़े ही भयंकर सर्प के साथ है जो इस वृक्ष की जड़ में रहता है और वो सर्प कोयल की हर रोज सुरक्षा करता है। इस कोयल के मांस को खाने के लिए पहले मुझे सर्प और कोयल की दोस्ती को तोड़वाना पड़ेगा, अन्यथा मुझे सर्प डस लेगा। प्रिय बंधु, सियार बड़ा चालाक था। उसने एक रणनीति बनाई। वो उस दिन तो वहां से चला गया और अगले दिन वो कोयल के जाने का इंतजार करने लगा। इधर कोयल भोजन की तलाश में जाती है और सियार उसका पीछा करता हुआ वहीं पहुंच जाता है जहां वो कोयल बैठी हुई थी। वो सियार उस कोयल से कहता है, हे कोयल बहन, मैंने सुना है कि तुम्हारा एक वफादार मित्र सर्प है जो तुम्हारे जाने के बाद तुम्हारे घोंसले की रक्षा करता है। कोयल ने कहा, हां भाई, आपने ठीक सुना है, वो सर्प मेरा मित्र है। मैं उस पर आंखें मूंद कर विश्वास करती हूं। वो हमेशा हमारे बच्चों की रक्षा करता है। सियार कहने लगा, हे कोयल, मेरी बातों को बुरा मत मानना। मैंने सुना है दुष्ट और स्वभावगत दुष्ट एक ना एक दिन अपनी दुष्टता दिखाई ही देते हैं। जो शत्रु स्वभाव से भी शत्रु हो उस पर इतना विश्वास नहीं करना चाहिए। ऐसे लोग मित्रता करने के योग्य नहीं होते, उनसे सदैव दूर रहना चाहिए। कोयल कहने लगी, हे सियार भाई, क्या आपको हमारी मित्रता पर संदेह है? आप इतना घुमा फिरा कर क्यों बात कर रहे हैं? साफ साफ क्यों नहीं कहते? तब सियार कहता है, हे कोयल बहन, वैसे तो विद्वान लोगों ने यह कहा है कि किसी को बिना मांगे सलाह नहीं देनी चाहिए, पर मैं क्या करूं, मुझसे इतना बड़ा अपराध देखा नहीं जाता। मुझे आपके मित्र सर्प की मंशा कुछ ठीक नहीं लग रही। अभी अभी मैं वहीं से आ रहा हूं। मैंने देखा कि आपका मित्र सर्प, जिस पर तुम इतना विश्वास करती हो, वो उस वृक्ष पर चढ़कर आपके घोंसले के पास पहुंचने का प्रयास कर रहा था। मुझे तो लग रहा था कि वो सर्प आपके बच्चों को खाने के लिए ही आपके घोंसले की ओर जा रहा था, पर उस सर्प ने जैसे ही मुझे देखा तो वो एकदम से पेड़ से नीचे उतर आया। सोचो, यदि मैं ना पहुंचता तो वो आज तुम्हारे बच्चों को खा ही जाता।
जब मैंने उससे पूछा कि हे नागराज, तुम पेड़ पर क्यों चढ़ रहे थे, तो उसने बताया कि उसे बहुत जोर की भूख लगी है और वो पेड़ पर भोजन की तलाश में गया था। तब मुझे उसकी मंशा पर संदेह हुआ कि पेड़ के ऊपर तो आपके घोंसले के अलावा और कुछ नहीं है, भला खाने की वस्तु पेड़ पर कहां रखी थी? मुझे तो लगता है कि वो आपको बच्चों को खाने के लिए ही चढ़ा था। मित्रों, सियार की बात सुनकर कोयल कहती है, अरे सियार भाई, मुझे लगता है आपको हमारे मित्र सर्प पर गलत संदेह हो रहा है। मेरा मित्र सर्प बड़ा सज्जन है, वो हमारे बच्चों के लिए ऐसा कभी नहीं सोच सकता। हमारी मित्रता को काफी दिन हो चुके हैं, अभी तक तो उसने हमारे साथ विश्वासघात नहीं किया है। मैं तुम्हारी बातों पर कैसे विश्वास कर लूं? सियार कहने लगा, कोयल बहन, विश्वास करना या ना करना तुम्हारा काम है। मैंने जो देखा था वो आपसे कह दिया। ये ध्यान रखना, धोखा भी उसी से मिलता है जो विश्वास पात्र होता है। चाहे कोई कितना ही विश्वासी हो, पूरा विश्वास उस पर भी नहीं करना चाहिए। मित्रों, इतना कहकर सियार वहां से चला गया। कोयल के मन में कुछ संदेह सा हुआ, सोचने लगी, हो सकता है ये सियार ठीक कहता हो। इतना सुनकर कोयल भी अपने वृक्ष पर लौट आई। घोंसले में उसके बच्चे सुरक्षित थे। यह देखकर कोयल ने गहरी सांस ली। दूसरे दिन कोयल फिर भोजन जुटाने के लिए चली गई तो वही सियार उसे फिर मिल गया। उसने सर्प के बारे में फिर कोयल से वैसी ही बातें की। कोयल ने आकर देखा तो घोंसले में बच्चे फिर भी सुरक्षित थे। मित्रों, सियार ने कोयल को बार बार सर्प से सावधान किया और उसके मन में सर्प के प्रति नफरत पैदा की। कोयल को अब सर्प के ऊपर संदेह हो गया था। एक दिन कोयल ने यह बात सर्प को बताई कि एक सियार ने मुझसे ऐसे ऐसे कहा था, क्या यह बात सही है? तब सर्प कहता है, हे बहन, तुम तो जानते ही हो कि हमारे तुम्हारे बीच में कितनी गहरी मित्रता है। जंगल के अन्य जीव जंतु हमारी मित्रता से ईर्ष्या करते हैं, इसलिए ये उनकी कोई चाल भी हो सकती है। तुम उनकी बातों में मत आना। मित्रों, सर्प की बात सुनकर कोयल को विश्वास हो गया कि मेरा मित्र सर्प हमारे साथ विश्वासघात नहीं करेगा। वो निश्चिंत होकर फिर भोजन जुटाने के लिए चली गई। उधर वो सियार उसे फिर जंगल में मिल गया और अपनी चिकनी चुपड़ी बातों में कोयल को फंसाने लगा। कहने लगा, कोयल बहन, आज तो अनर्थ ही हो गया, तुमने मेरी बात नहीं मानी, उसी का नतीजा है ये। कोयल कहने लगी, क्या हुआ भाई? तो सियार कहता है कि आज वो दुष्ट सर्प तुम्हारे छोटे छोटे बच्चों को चबा चबा कर खा गया। मैंने उसे खाते हुए अपनी आंखों से देखा है।
सियार की ऐसी बातें सुनकर कोयल घबरा गई, उसकी घिंगी बंध गई। ये क्या कह रहे हो? क्या सचमुच उसने मेरे बच्चों को खा लिया? सियार बोला, हाँ बहन, मैं सच कह रहा हूं, विश्वास ना हो तो मेरे साथ आओ। सर्प ने तुम्हारे बच्चों को खाकर उनकी हड्डियों को पास की झाड़ियों में डाल दिया है। नहीं मानती हो तो जाकर देख लो। मित्रों, सियार की बात सुनकर कोयल की व्याकुलता और बढ़ गई। उसके शरीर पर पसीना आ गया। वो एकदम से भयभीत होकर अपने बच्चों को देखने के लिए चल पड़ी। सियार कोयल को लेकर झाड़ियों में पहुंचा। जब उसने देखा कि कोयल उसके बिल्कुल निकट आ गई है तो उसने कोयल को झपट कर पकड़ना चाहा, पर किसी तरह से कोयल अपनी जान बचाने में सफल रही। वो दौड़ती हुई अपने घोंसले पर आई। उसने अपने बच्चों को देखा तो घोंसले में उसके बच्चे सुरक्षित थे। बच्चों को सुरक्षित देखकर उसके जान में जान आई। उसने अपने मित्र सर्प को बुलाया और इस घटना के बारे में उसे बताया। तब सर्प फिर से कोयल को समझाता है कि हे बहन, दुनिया में ऐसे धूर्तों की कमी नहीं है जो अपना मतलब सिद्ध करने के लिए मीठी मीठी बातें करते हैं, एक दूसरे के दोष बताकर उनके प्रति नफरत का बीज बोते हैं और उनके बीच फूट डालकर उन्हें नष्ट करने का काम करते हैं। अपना मतलब सिद्ध करने के लिए वे बार बार आपके पास आएंगे, आपसे बार बार आग्रह करेंगे। इसलिए ध्यान रखना, यदि कोई किसी काम को लेकर बार बार आपसे कह रहा है तो उस काम में जरूर उसका कुछ स्वार्थ छिपा हो सकता है। हाँ, ये बात सही है कि किसी पर आंखें मूंद कर विश्वास नहीं करना चाहिए, और यदि कोई विश्वासी है और कोई बाहर का व्यक्ति आपको उसके प्रति भड़का रहा है तो एकदम से उसकी बात का विश्वास भी नहीं करना चाहिए और उतावला होकर उसके कहने पर कोई निर्णय नहीं लेना चाहिए। अक्सर ये पांच प्रकार के लोग अपने मतलब के लिए एक दूसरों को भड़काते हैं। नंबर एक चुगल, नंबर दो ठग, नंबर तीन लालची, नंबर चार मतलबी, नंबर पांच एक ही तरह का व्यापार करने वाले। मित्रों, एकदम से इनकी बातों में ना आना चाहिए जब तक कि पूरी तरह से परीक्षण ना कर लें। बहुत से लोग सीधे साधे लोगों को मूर्ख बनाकर अपनी जीविका चलाते हैं। इनसे हमें सावधान रहना चाहिए। मित्रों, ये कहानी कैसी लगी कमेंट में आप जरूर बताना। मिलते हैं अगली बार अगली कहानी में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।